हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज मैं मटर की एक नई रेश्पी बनाने जा रही हूं इस रेश्पी को बनाने के लिए मैंने मटर को लिया है तो सबसे पहले मटर के दाने को अलग कर लेते हैं यह देखिए दोस्तों हमने मटर के सभी दाने को अलग कर लिया है अब इसको लेकर चलते हैं धूने के लिए इसको एक बार साप पानी से धूलेंगे इसको धूने से इसमें की गंदगी निकल जाती है बाहर मटर के दाने को दरदरा पीस लेते हैं इसको पीसने के लिए हलका सा दूध डालेंगे तो अच्छे से पीसा जाएगा देखिए दोस्तों पीस लिया है हमने मटर के दाने को आज हम बनाएंगे मटर का हलवा मटर के हलोय को बनाने के लिए मैंने घी चीनी दूध और मखाने को लिया है मखाने को टुकडों में काट लेते हैं मटर का हलवा बनाने के लिए मैंने घी लिया है देशी घी है एकदम दो तीन बड़े चमच गी डालेंगे और मटर को डाल कर अच्छे से भूलेंगे धीमी धीमी आज पर इसको पकाएंगे करते हैं यह देखिए दोस्तों हमने अच्छे से भून लिया है इसको अब इसमें थोड़ा सा चीनी डालेंगे और चीनी के साथ अच्छे से भूनेंगे आई उप्या बूस्तों झाय को अच्छे से भूने जजा के झाम के स का चीनीस के से भूने अच्छे से भूने के चीनी डालेंगे यह देखिए अच्छे से दोड़ा हैं वह दोस्तों है अच्छे यह देखिए दोस्तो अच्छे से भुना गया है इसमें दूड डालेंगे दूद को डालकर अच्छे से पकाएंगे इसको अच्छा लगता है खाने में इसमें मखाने को डालकर अच्छे से पकाएंगे देखिए हलवा हमारा लगभग बन चुका है जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए तो इस तरह से हलवा हमारा बन के तयार होता है दोस्तो अगर हमारा बीडियो आप सबको पसंद आए तो हमारे बीडियो को लाइक कमेंट जरूर करिए दोस्तो हमारा बीडियो आप सबको कैसा लगता है हमारे कमेंट बाक्स में कमेंट करके जरूर बताईए धन्यवाद अब हम मिलेंगे अगले बीडियो में सबको करिए आप दोस्तो हमारे अगर से अब करिए